बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो FPSC ने रिसेंटली एक अनाउंसमेंट की है कि वो स्क्रीनिंग टेस्ट या MCQs based preliminary test conduct किया करेंगे CSS के मेन एग्ज़ाम से पहले, उसके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पर ये बात याद रखें कि इस स्क्रीनिंग टेस्ट के अलावा CSS का जो सिलेबस है या जो बाकी सारा प्रोसीजर है उसमें कोई चेंजिंग नहीं आई है। The only thing is कि आप ये MCQs वाला टेस्ट पास करेंगे और उसके बाद आप नेक्स्ट टेस्ट के लिए क्वालिफाई कर सकेंगे। अगर आप इस टेस्ट में पास नहीं होते तो आप CSS के मेन एग्ज़ाम में, रिटन एग्ज़ाम में जो डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम होगा उसमें अपीयर नहीं हो सकते। तो MCQs based जो ये टेस्ट है इसमें 200 MCQs होंगे, जिसमें से आपको 66 MCQs सही अगर आपने किए तो it means आपने टेस्ट क्वालिफाई कर लिया है। नेगेटिव मार्किंग नहीं है और ऐसा नहीं होगा कि अगर आप इसमें अपीयर हो गए हैं तो और पास नहीं कर सके तो आपका चांस ज़ाया हो गया है। ज़्यादातर ये टेस्ट जनरल नॉलेज बेस्ड है, इसके सिलेबस के बारे में और प्रिपरेशन स्ट्रेटजी के बारे में हमने एक और वीडियो में डिस्कस किया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो वीडियो ज़रूर देखें जिससे आपको तैयारी में मदद मिलेगी कि आपने कहाँ से तैयार करना है और कैसे तैयार करना है। और ये जो टेस्ट होगा, अगर आपके इसमें सिर्फ पासिंग मार्क्स भी आ जाते हैं तो इसका जो फाइनल रिजल्ट होगा CSS के एग्ज़ाम का, उसके ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं है। और जिस ईयर आपने एग्ज़ाम में अपीयर होना है डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम में, उसी ईयर का स्क्रीनिंग टेस्ट आपको पास करना होगा। फॉर एग्जांपल, आप 2022 में डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम में अपीयर होना चाहते हैं तो उससे पहले आपको 2022 का स्क्रीनिंग टेस्ट या प्रीलिमिनरी टेस्ट क्लियर करना होगा। It will be valid only for competitive exam of 2022। अगर आपने 23 में अपीयर होना है तो फिर आपको उसी ईयर का स्क्रीनिंग टेस्ट देना होगा। और जो एलिजिबिलिटी है वो 21 ईयर से 30 ईयर्स तक है, मतलब 21 दिसंबर तक आपकी एज अगर 30 ईयर्स है तो आप अपीयर हो सकते हैं। लेकिन अगर आपकी एज उससे ज़्यादा हो गई है 31 दिसंबर पर, चाहे वो एक दिन ही ज़्यादा क्यों ना हो, तो फिर आप अपीयर नहीं हो सकते। 30 ईयर्स 1 डे अगर आपकी एज हो गई है 31 दिसंबर को, तो आप अपीयर नहीं हो सकते हैं एग्ज़ाम में, you are not eligible. Tentative date है 14 नवंबर एडवर्टाइजमेंट आने की। 14 नवंबर से 15 दिसंबर तक आप एप्लीकेशन ऑनलाइन सबमिट करा सकते हैं इस स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए या प्रीलिमिनरी टेस्ट के लिए। और टेस्ट होगा 20 फेब 2022 को, उसी दिन आंसर की अपलोड हो जाएगी वेबसाइट के ऊपर
टोटल मार्क्स 200 हैं और पासिंग मार्क्स 33% यानी कि 66 हैं।
और ऑफिशियल रिजल्ट अनाउंस होगा 7 मार्च को। फिर उसके बाद फॉर्म्स और डॉक्यूमेंट्स लिए जाएंगे टेस्ट क्वालिफायर्स से 8 से लेकर 25 मार्च तक, और 15 मई को मेन या रिटन एग्जाम की कमेंसमेंट डेट है। आपका इस हवाले से कोई भी सवाल है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में अपना फीडबैक दें। Thank you for watching.